दोस्तों, आज हम बात करेंगे नेताजी का चश्मा, कक्षा दस का हिंदी का चैप्टर है। इनका जीवन परिचय क्या है, चलिए जानते हैं इनका जीवन परिचय। स्वयं प्रकाश का जन्म जो है उन्नीस सौ सैंतालीस में इंदौर के मध्य प्रदेश में हुआ था। या मैकेनिकल इंजीनियर की पढ़ाई करके एक औद्योगिक प्रतिष्ठान में नौकरी करने लगे। स्वयं प्रकाश का जो स्वयं प्रकाश का बचपन में नौकरी का बड़ा हिस्सा राजस्थान में बीता है। उनकी उम्र ज़्यादा, उम्र का ज़्यादा हिस्सा जो है राजस्थान में बीता है। फिलहाल शैक्षणिक सेवानिवृत्ति के बाद वह भोपाल में रहते थे और वसुधा पत्रिका के संपादक से जुड़े थे। आठवें दशक में उभरे स्वयं प्रकाश का आज भी समकालीन के महत्वपूर्ण हस्ताक्षर हैं और उनकी तेरह कहानियाँ संग्रह प्रकाशित हो चुके हैं, जिनमें सूरज कब निकलेगा, आएगा आएगा अच्छे दिन भी, आदमी जात का आदमी आदमी जात का आदमी और संधान उल्लेखनीय है। इनके उनके बीच में विनय और ईंधन उपन्यास चर्चित रहे हैं। फिर उसके बाद इन्होंने पहले बनमाली इन्होंने पहले बनमाली पुरस्कार में राजस्थान के साहित्य अकादमी पुरस्कार आदि पुरस्कार में पुरस्कृत किया जा चुके हैं। फिर उसके बाद मध्यवर्गीय जीवन में कुशल चित्रे स्वयं प्रकाश की कहानियाँ वर्ग शोषण के विरुद्ध चेतना है तो हमारे सामाजिक जीवन में जाति, संप्रदाय और लिंग के आधार पर हो रहे भेदभाव के खिलाफ प्रतिकार स्वर स्वर भी का है। रोचक किस्सों गोई शैली में लिखा गई लिखी गई है। उनकी कहानियाँ हिंदी में वाचित परंपरा को समृद्ध करती है। अब इनके बारे में प्रश्न उत्तर क्या है? सेनानी न होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे? सेनानी न होते हुए भी चश्मा चश्मे वाले को लोग कैप्टन इसलिए कहते थे कि क्योंकि उनके अंदर देश भक्ति की भावना कूट कूट कर भरी हुई है। वह स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के सेनानी को भरपूर सम्मान करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? हलदार साहब हलदार साहब ने ड्राइवर को पहले चौराहे पर गाड़ी रोकने के लिए मना किया, लेकिन बाद में तुरंत रोकने को क्यों कहा? इसमें जो पहला क्वेश्चन क्या है? हलदार साहब जो पहले मायूस क्यों हुए हुए थे? फिर उसके बाद मूर्ति के सरकंडे चश्मे को उम्मीद लेकर क्या जगाते हैं, क्या जागता है? और हलदार साहब इतनी सी बात पर भावुक क्यों उठे थे, मायूस क्यों हुए थे, उसके बारे में चलिए। क्योंकि वे सोच रहे थे कि चौराहे पर सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा तो अवश्य मिलेगी, परंतु उनकी आँखों का चश्मा नहीं मिलेगा। चश्मा लगाने वाला देशभक्त कैप्टन तो मर चुका है और वहाँ अब किसी किसी भी और किसी में वैसी देश प्रेम की भावना नहीं है जैसा कि उनके में थी। मूर्ति पर जैसे अब अगला क्वेश्चन है, ख की मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा जो है क्या उम्मीद जगाता है? मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा यह उम्मीद जगाता है कि लोगों के लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना मरी हुई नहीं है। भावी पीढ़ी इस धरोहर को संभालने हुए बच्चों के अंदर देश प्रेम का जज्बा है और अतः भविष्य सुरक्षित है। अगला क्वेश्चन क्या था? हलदार साहब इतनी सी बात में क्यों भावुक उठे थे? जब उन्होंने नेताजी का, नेताजी की प्रतिमा की आँखों पर चश्मा लगा देखा तो हलदार साहब के मन में निराशा की भावना अचानक ही आशा के रूप में परिवर्तित हो गई और उनके हृदय में प्रसन्न, प्रसन्नता आँखों को, आँखों से आँसू बनकर छलक उठी और यह विश्वास हो गया कि देशभक्ति की भावना पीढ़ी, जो देशभक्ति की भावना है वह पीढ़ी पीढ़ी पूरे मन में पूरी तरह से भरी हुई है सभी में। आशय स्पष्ट कीजिए किसका? बार बार सोचते क्या होगा उस कौम का जो अपने देश के खातिर घर गृहस्थी जवानी जिंदगी सब कुछ होम देने वाले को भी हंसती है और अपने के लिए बिकने के मौके को ढूंढती है। हलदार साहब बार बार सोचते थे कि उनके कौम को का भविष्य कैसा होगा जो उन लोगों को हँसी उड़ाती है जो अपने देश के खातिर घर गृहस्थी जवान जिंदगी सब कुछ त्याग कर देते हैं। साथ ही वह ऐसे अवश्य तलाशती रहती है जिसमें उसकी स्वार्थ की पूर्ति हो सके। उसके लिए अपनी नैतिकता की तिलांजलि क्यों न देनी पड़े। अर्थात आज हमारे समाज में स्वार्थ स्वार्थ पूर्ति के लिए अपना ईमान तक बेच बेच दिया जाता है। यह देशभक्ति की मूर्खता समझा जाता है। पान वाले पान वाले ने एक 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 रेखा चित्र प्रस्तुत कीजिए पान वाले का। पान वाला जो है काला था, मोटा और खुशमिजाज आदमी था। उसके सिर पर गन्ने चुने बाल ही बचे थे, गिने चुने बाल ही बचे थे। ज़्यादा पान खाने के कारण उसकी दांत जो है लाल काला हो गया था। हरदम वह मुँह में पान भरा रहता था। अगला क्या है? वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, पागल है पागल। कैप्टन के प्रति पान वाले की इस टिप्पणी की प्रतिक्रिया लिखिए। यह टिप्पणी कैप्टन के बारे में हलदार साहब के द्वारा पूछे जाने पर पान वाले द्वारा गए, पान वाले के द्वारा की गई बिल्कुल उचित नहीं थी। कैप्टन शारीरिक रूप से अक्षम था, जिसके लिए जिसके लिए वह फौज में नहीं जा सकता था, परंतु उसके हृदय में जो अपार देशभक्ति की भावना थी वह किसी फौजी से कम नहीं थी। कैप्टन के कार्यों कैप्टन के कार्यों से असीम देश प्रेम प्रकट करता है, उसी कारण पान वाला उसे पागल कहता है। ऐसा कहना पान वाले की स्वार्थपरता है, भावना को दर्शाता है और उसके बाद स्वार्थका अनुचित है। वास्तव में पागलपन की तक एक पागलपन की हद तक एक प्रति त्याग और समर्पण की भावना रखने वाला व्यक्ति श्रद्धा का पात्र है, उप उपहास का नहीं। फिर इसके बाद निम्नलिखित वाक्यों के पात्रों में कौन सी विशेषता है, उनके संकेत हैं। हवलदार साहब हमेशा चौराहे पर रुकते और नेताजी को निहारते। पहला क्वेश्चन है। फिर वह दूसरा क्या है, ख पान वाला उदास हो गया था, उसके पीछे मुड़कर मुँह का पान नीचे थूका और सर झुकाकर धोती के सिरे सिरे से आँखें पोंछता और बोलता हुआ साहब कैप्टन मर गया। फिर उसके बाद ग का क्या है, कैप्टन बार बार मूर्ति का चश्मा लगा देता था। हवलदार साहब हमेशा चौराहे पर रुकते थे और नेताजी को निहारते और प्रकट निहार गई निहारना यह प्रकट करता था कि देश उनके अंदर देश प्रेम देशभक्ति की भावना प्रबल है और वे स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करने वाले महापुरुष के हृदय में आदर करते हैं। नेताजी को पहनाए हुए चश्मे के माध्यम से कैप्टन की देशभक्ति को देखकर खुश होते हैं, जिनके लिए वह मन में उनके मन में श्रद्धा श्रद्धा है। फिर उसके बाद कैप्टन की दूसरा क्वेश्चन क्या था, ख पान वाला उदास हो गया था, उसके पीछे मुँह में पान नीचे थूका और झुककर धोती में आँख पोंछते सिर को सिर से आँखें पोंछते हुए कैप्टन की कैप्टन मर गया बोला था बोला कि कैप्टन मर गया। कैप्टन की मृत्यु की बात पर कैप्टन की मृत्यु की बात पर पान पान वाले को उदास हो जाने पर सर को सर झुकाकर आँसू पोंछता है। इस बात का इस बात को प्रकट करता है कि पान वाले के हृदय में कैप्टन के प्रति गहरी आत्मीयता की भावना थी। कहीं ना कहीं उसके मन में भी कैप्टन की देशभक्ति की श्रद्धा थी, जिस कारण कैप्टन मर मर जाने पर दुखी हो गया था। उपरोक्त घटना के पान वाले की संवेदनशीलता और देश प्रेम की भावना का पता चलता था। अगला क्या है, कैप्टन ने कैप्टन द्वारा बार बार मूर्ति पर चश्मा लगाना यह प्रकट करता है कि वह देश प्रेम के त्याग करने वाले लोगों के प्रति अपार श्रद्धा रखता है। उसके हृदय में देशभक्ति और त्याग की भावना कूट कूट कर भरी हुई है। इसके बाद अगला है, जब तक जब तक हवलदार साहब ने कैप्टन को साक्षात नहीं देखा तब तक उनके उनके मानस में पटल और उसका कौन सा चित्र रहा होगा, उसकी कल्पना लिखिए।
हवलदार साहब हवलदार साहब ने जब कैप्टन को साक्षात नहीं देखा तब तब तक उनका मन मन मानस पटल पर कैप्टन की भरी भरकम मजबूत शरीर वाली रोब रोबदार रोबदार छवि अंकित हो रही थी। उनको लगता था कि वह फौज में होने के कारण लोग उन्हें कैप्टन कहते हैं। फिर उसके बाद आठवां क्या है? कस्बों, शहरों, महानगरों पर किसी न किसी क्षेत्र के प्रसिद्ध व्यक्ति की मूर्ति लगाने का प्रचल प्रचलन सा हो गया था। पहला है इस तरह इस तरह मूर्ति को लगाने का क्या उद्देश्य हो सकता है? दूसरा, आप आप अपने इलाके के चौराहे मर चौराहे पर किस व्यक्ति की मूर्ति स्थापित करवाना चाहेंगे और क्यों? उस मूर्ति के प्रति आपके एवं दूसरे लोगों को उत्तरदायित्व होने वाले उत्तरदायित्व होने चाहिए। क का आंसर क्या था? इस तरह मूर्ति को लगाने का प्रमुख उद्देश्य यह होता है कि उत्तम महान व्यक्ति और स्मृति हमारे मन में बनी है, यह स्मरण हो रहे हैं। महापुरुष देश के समाज के हितों के लिए इस हित किस तरह महान कार्य किए हैं, उनके व्यक्तित्व से प्रेरणा हमारे भी अच्छे हमारे भी अच्छे कार्य जिससे समाज समाज का राष्ट्र भला हो। फिर उसके बाद ख का आंसर क्या था? क्वेश्चन क्या था? आप आप हमने इलाके के चौराहे में किस किस व्यक्ति की मूर्ति स्थापित करवाना चाहेंगे और क्यों? हम अपने इलाके में चौराहे पर महात्मा गांधी की मूर्ति स्थापित करवाना चाहेंगे। इसका कारण यह है कि आज के परिवेश में जिस प्रकार जिस प्रकार से हिंसा, झूठ, स्वार्थ, वैमनस्य, सांप्रदायिका सांप्रदायिका मतलब कंपटीशन, भ्रष्टाचार आदि बुराइयों व्याप्त होती जा रही है, इसमें गांधी जी का आदर्शों गांधी जी के आदर्शों के प्रासंगिकता और प्रासंगिकता का भी बढ़ रही है। गांधी जी की मूर्ति स्थापित होने से लोगों के अंदर सत्य और अहिंसा का सदाचार, सांप्रदायिकता, सौहार्द आदि की भावना उत्पन्न होगी। इससे समाज व देश की वातावरण अच्छा बना रहेगा। हमारी हमारा हम जैसे अगला क्वेश्चन क्या था? उस मूर्ति के प्रति आपके एवं दूसरे लोगों के क्या उत्तरदायित्व होने चाहिए? हमारा हमारा यह उत्तरदायित्व होना चाहिए कि ह्यूमिस मूर्ति की गरिमा ध्यान में रखे हुए वह स्वयं को मूर्ति पर अपमान करे अथवा उसे क्षति पहुंचाए और हम न स्वयं को मूर्ति अपमान करें और न ही उसे क्षति पहुंचाएँ।
और उसके बाद और न ही दूसरों को ऐसा करने दें। हम उस मूर्ति के प्रति पर्याप्त श्रद्धा प्रकट करें और उस महापुरुष के आदर्शों पर स्वयं भी चलें और दूसरों को भी चलने को प्रेरित करें। निम्नलिखित पंक्तियों को स्थानीय बोली को प्रभाव स्पष्ट दिखाई देता है। इन पंक्तियों को मानक हिंदी में लिखिए। कोई गिराक आ गया समझो, उसको चौड़े चौखट चाहिए तो कैप्टन कैप्टन किधर ले किधर ले जाएगा, उसको मूर्तियाँ, मूर्ति वाला दे दिया, उधर दूसरा बिठा दिया, मतलब उधर दूसरा बिठा दिया। उत्तर क्या है? मानक हिंदी में रूपांतरित। अगर कोई ग्राहक आ गया तो उसको चौड़े चौखट चाहिए तो कैप्टन कहाँ से लाएगा, मूर्ति वाला चौखट दे देता है, जो मूर्ति पर लगी हुई चश्मा था उसको दे देता है, फिर उसके बाद उसकी जगह दूसरा लगा देता है। भाई खूब क्या आइडिया है। इस वाक्य में ध्यान में रखते हुए बताइए कि भाषा की एक दूसरी शब्दों को अनेक लाभ होते हैं। एक भाषा और दूसरी भाषा के शब्दों में आ, आने वाले उस भाषा की भावी व्यक्तियों की क्षमता में वृद्धि होती है, भाषा का भंडार बढ़ता है, भाषा का स्वरूप अधिक आकर्षक हो जाता है, भाषा में प्रवाह हमें प्रवाहमयता आ जाता है। निम्नलिखित वाक्य निम्नलिखित वाक्य में निपात छाती और उनके नए वाक्य बनाइए। नगर पालिका थी तो कुछ न कुछ करती रहती थी, किसी स्थानीय कलाकार को भी अवसर देने का निर्णय किया करती थी। ग क्या है, यानी चश्मा तो वह लेकिन चश्मा तो था लेकिन संगमरमर का नहीं था। और घ क्या है, हालदार साहब अब भी नहीं समझ पाए थे। फिर उसके बाद ग क्या है, दो साल तक हालदार साहब दो साल तक हालदार साहब अपने काम के सिलसिले में कस्बे गुजरे गुजरते थे। इसको जो है वाक्य बनाना है। पहला जो है क्या था, उत्तर क्या है, कुछ न कुछ या कुछ न कुछ, जैसे न तू तुम हमेशा कुछ न कुछ मांगते ही रहते हो। फिर उसके बाद कोई, जैसे बीच में इसमें को ही आना चाहिए, राकेश को ही हमेशा अच्छे अंक मिलते हैं। फिर ग में तो था आना चाहिए, रास्ते में तो कोई सवारी रास्ते में कोई सवारी तो थी ही नहीं। अब नहीं, तुम अब भी बाजार नहीं गए। मैं इस समय मैं तुम्हें अधिक मेहनत करनी चाहिए।
फिर उसके बाद अगला क्या है, निम्नलिखित वाक्यांशों में कर्मवाच्य में बदलिए। वह अपनी छोटी सी दुकान, छोटी सी दुकान में उपलब्ध गिने चुने फ्रेमों को ने, नेताजी की मूर्ति का एक फिट देता है। पान वाला नया पान खा रहा है। कर्म में क्या होता है, द्वारा लगाया जाता है। पान वाले को साफ बता दिया है। ड्राइवर ने जोर से ब्रेक मारा। नेताजी ने नेताजी ने देश के लिए अपना सब कुछ त्याग कर दिया था। हलदार साहब के चश्मे वाले को देशभक्ति का सम्मान मिला था। उसके द्वारा अपनी बेटी सी दुकान दुकान में उपलब्ध गिने चुने फ्रेम से नेताजी एक फिट कर दिया जाता था, मूर्ति का एक फिट कर दिया जाता था। फिर पान वाले ने नया पान खाया जा रहा, नहीं खाया जा रहा था, नहीं शायद नहीं, पान वाले से नया पान खाया जा रहा था। क्वेश्चन क्या था, पान वाला जो है नया पान खा रहा था, खाया जा रहा था सही यहाँ। फिर उसके बाद पान वाले द्वारा साफ बता दिया गया था। ड्राइवर द्वारा जोर से ब्रेक मारा गया। नेताजी द्वारा देश के लिए सब कुछ त्याग कर दिया गया। फिर उसके बाद हलदार साहब द्वारा चश्मे वाले को देशभक्ति का सम्मान मिला था। कर्म कर्मवाच्य इसलिए द्वारा लगाकर सही वाक्य में बदला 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 जाता है। फिर उसके बाद अगला क्या है, नीचे लिखे वाक्यांशों में भाववाच्य में बदलिए। भाववाच्य जैसे उठा नहीं जाता या किया नहीं जाता या ये माँ बैठ नहीं सकती, माँ से बैठा नहीं जाता। मैं देख नहीं सकती, मुझसे देखा नहीं जाता। चलो अब सोते हैं, मुझसे सोया नहीं जाता। चलो अब सोया नहीं जाता। माँ रो नहीं सकती, माँ से रोया नहीं जाता। फिर उसके बाद अगले चैप्टर में बात करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर अच्छा लगे वीडियो तो लाइक से सब्सक्राइब कर दीजिएगा।